टाइची ओनो कहते हैं without standards there can be no kaizens. Means जब भी हम कोई इम्प्रूवमेंट, कोई काइजन करते हैं तो उसको अगर हम स्टैंडर्डाइज नहीं करेंगे तो वो काइजन की जो इफेक्टिवनेस है वो लॉन्ग टर्म में सस्टेन नहीं हो पाएगी। Hello friends, this is Pradeep and welcome back to Lean Seekho. And जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया है, आज हम बात करेंगे 3K rule के ऊपर, एंड जिसे कि हम the secret of standardization के नाम से भी जानते हैं। सो फ्रेंड्स, 3K एक जापानीज कॉन्सेप्ट है जो कि के से स्टार्ट होने वाले 3 वर्ड्स का एक सीक्वेंस है। एंड इसको अगर हम देखें so first K means किमेरा रेटा कोटो गा, and the second one is किहोन डोरी, and the third one is किचिंतो मामुरो। सो फ्रेंड्स, ये तीनों Japanese words step by step एक सीक्वेंस में होते हैं। एंड जब भी हम अपनी प्रोसेस या किसी भी वर्क को स्टैंडर्डाइज करते हैं तो ये 3 के जो रूल है स्टेप बाय स्टेप इसको हम फॉलो करते हैं, जिसमें फर्स्ट होता है केमेरा रेटा कोटो गा। सो इस वर्ड का मीनिंग है व्हाट हैज़ बीन डिसाइडेड, यानी कि हमने क्या डिसाइड किया है जो हमें करना है एज अ प्रोसेस या एज अ कोई भी वर्क हो। And second one is किहोन डोरी, जिसका मीनिंग है exactly as per the standard, यानी कि जो हम कर रहे हैं उसके क्या स्टैंडर्ड हैं जिसके अकॉर्डिंग वो होना चाहिए। And the third one is किचिंतो मामुरो, means must be followed. And इसको और अगर सिंप्लीफाई करके देखें so we can say that, यानी हमने जो भी वर्क या प्रोसेस डिफाइन की है वो उसके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग ही परफॉर्म होनी चाहिए। इसको और, अ, सिंप्लीफाई करके एक एग्जांपल से समझें कि हम जिस भी इंडस्ट्री में काम करते हैं या जो भी हमारा वर्क एरिया होता है वहाँ पर कुछ रूल और रेगुलेशंस होते हैं जिनको हमें फॉलो करना होता है। अगर हम उन्हें फॉलो नहीं करते हैं तो कुछ ना कुछ हमें, अ, प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। एंड तो फॉर एग्जांपल हम अगर देखें कि कोई एक मशीन है और वो मशीन में मेंटेनेंस, अ, का कुछ वर्क अगर कोई पर्सन कर रहा है, एंड रूल ये कहता है कि जब भी हम किसी मशीन पे मेंटेनेंस परफॉर्म कर रहे हैं, मशीन की जो पावर सप्लाई है वो बंद होनी चाहिए। एंड अगर हम रूल फॉलो नहीं कर रहे हैं और कोई मेंटेनेंस पर्सन मशीन के अंदर, अ, काम कर रहा है या उसके कुछ इलेक्ट्रिकल पैनल पे काम कर रहा है या उसके मूविंग, अ, पार्ट पे कहीं भी काम कर रहा है, सो, सो इस कंडीशन में बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कोई बहुत बड़ी मिस हैपनिंग होने की, जिसके वजह से कि एक जानलेवा, अ, जो नुकसान है वो उस मेंटेनेंस पर्सन को हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर वो सेफ्टी रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं या सेफ्टी स्टैंडर्ड को फॉलो नहीं कर रहे हैं। सो, इससे आगे अगर हम बात करें कि जब भी हम अपने वर्क एरिया में कोई भी, अ, स्टैंडर्ड डिफाइन करते हैं किसी भी कार्य के लिए, किसी भी प्रोसेस के लिए, सो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें ध्यान देने चाहिए। उसको अगर हम देखें सो फर्स्ट इज़ कि हम जिस भी प्रोसेस, जिस भी मशीन या जिस भी, अ, लाइन के लिए हम, अ, स्टैंडर्ड डिफाइन कर रहे हैं, हमें चाहिए कि उस स्पेसिफिक कार्य को करने वाले जो ऑपरेटर्स हैं, जो वो कार्य खुद से परफॉर्म करते हैं, उनको हमें इन्वॉल्व करना चाहिए जब भी हम उनके कार्य के लिए स्टैंडर्ड डिफाइन करते हैं, क्योंकि वो डेली खुद से उस कार्य को परफॉर्म कर रहे होते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से उसमें वैल्यू एडिशन कर सकते हैं। सेकंड अगर हम बात करें सो जो भी हमारे स्टैंडर्ड हैं वो हमेशा स्पेसिफिक होने चाहिए। स्पेसिफिक मीन्स हमारे प्रोसेस का जो साइकिल टाइम है या हमारा जो टैक टाइम है वो क्लियरली डिफाइन होना चाहिए। हमारा जो वर्क सीक्वेंस है वो डिफाइन होना चाहिए। मैन पावर और उसका स्किल कुछ रिक्वायर्ड है तो वो डिफाइन होना चाहिए। कोई स्पेसिफिक मशीन या टूल वहाँ पर उस प्रोसेस के लिए ज़रूरी है वो ही यूज़ होना चाहिए, तो वो डिफाइन होना चाहिए। प्रोसेस पैरामीटर है लाइक एयर प्रेशर है, टेम्परेचर है, वो क्लियरली उस प्रोसेस पे डिफाइन होने चाहिए। साथ ही इन प्रोसेस इन्वेंट्री है, तो ये सारे कुछ की पॉइंट्स हैं जो हमारे स्टैंडर्ड में होने चाहिए। आगे अगर हम देखें सो स्टैंडर्ड जो है हमारा लोकल लैंग्वेज मींस रीजनल जो लैंग्वेज है उसके अकॉर्डिंग बने हो, सो दैट कि जो ऑपरेटर्स हैं तो उनको स्टैंडर्ड पढ़ने में आने चाहिए, समझ में आने चाहिए। ओके, नेक्स्ट अगर हम देखें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो यही है कि जो हमारे स्टैंडर्ड हैं, जनरली ये एक प्रैक्टिस देखी जाती है कि स्टैंडर्ड एक बार हम बना देते हैं और उसके बाद सालों साल वही स्टैंडर्ड हम फॉलो कर रहे होते हैं, जबकि प्रोडक्ट में चेंज के अकॉर्डिंग, कस्टमर की डिमांड में चेंज के अकॉर्डिंग हमारे जो एस ओ पीज़ हैं वो रिवाइज होने चाहिए, सो दैट कि हम हमेशा कस्टमर की नीड को समझ के उसकी नीड के हिसाब से अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी या उसके जो भी रिक्वायरमेंट है उनको मीट कर पाएँ। सो फ्रेंड्स, आई होप कि जो 3K Japanese कॉन्सेप्ट है फॉर standardization वो आपको समझ में आया होगा। सो आपको आज का टॉपिक कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपने वैल्यूएबल फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिए। And if our tutorial add value to you so please like and share in your circle. And if you are new on this channel so please subscribe our channel to motivate us, and we will get back soon with a new another interesting topic. Till then take care, goodbye and keep watching Lean Seekho.